आज हम नवरात्रि स्पेशल में माता रानी के भोग के लिए बनाएंगे Malai Gulab Jamun. तो आप भी नवरात्रि पे कुछ सोच रहे हैं कि माता रानी को एकदम बढ़िया सा भोग लगाया जाए, तो ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त है और ये बहुत ही बढ़िया बनती है। घर के कुछ इंग्रेडिएंट से बन जाएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ना सबसे पहले क्या किया है, गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में डाला है एक कटोरी चीनी और दो कटोरी पानी और इसमें डाल दिया थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची। जब तक हमारे चाशनी बॉयल होता है ना, चाशनी बनता है, तब तक हमने यहाँ पे एक थाली ले लिया है। तो आप थाली या परात कुछ भी ले सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है एक कटोरी खोया। तो ये होममेड खोया है, मैंने घर पे ही बनाया है। अगर आपके पास खोया नहीं हो तो आप घर पे भी बना सकते हैं, बहुत ही आसान है बनाना। नहीं तो आप मार्केट वाला सॉफ्ट खोया का यूज कर सकते हैं या तो धाप का यूज कर सकते हैं। वैसे तो हलवाई लोग धाप का यूज करते हैं, पर मैं घर पे ही खोया बना के इस्तेमाल करती हूँ। तो आप चाहे तो घर पे बनाएं या नहीं तो मार्केट से भी ला के यूज कर सकते हैं। हमने खोया को अच्छे से क्रश कर लिया है यहाँ पे और हमने यहाँ पे आधा कटोरी जो है ना छेना लिया है। तो छेना भी हमने घर पे ही बनाया है। जितना हमने खोया लिया ना उससे आधा हमने छेना लिया है। आप चाहे वजन कर लें या नहीं तो आप मेजरमेंट कर लें, ठीक है। और छेना को भी अच्छे से क्रश कर लेना है। उसके बाद हमें मिला देना है इसमें दो चम्मच के करीब मैदा, ठीक है। जितना हमने छेना लिया है उससे आधा हमें मैदा लेना है। फ्लेवर के लिए मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अब कर देना है इसको अच्छे से मिक्स। तो आप छेना की जगह पनीर का भी यूज कर सकते हैं और अगर आप छेना बनाना चाहते हैं घर पे तो बना सकते हैं, बहुत ही आसान है बनाना। दूध को फाड़ लीजिए, छेना बन जाएगा आपका। उसके बाद अपनी हथेली से अच्छे से चार से पाँच मिनट के करीब इसको अच्छे से मसल लेंगे ताकि हमारा छेना और खोया जो है ना अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए पाँच मिनट के अंदर ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और इसमें जो दरदरापन था ना वो ख़त्म हो चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। बस हमें अब यहीं पे ना इसका एक छोटा सा हिस्सा लेना है और इसके बना लेने हैं बॉल्स। अगर आपने बॉल्स बनाए तो इसके बन जाएंगे gulab jamun, पर हमें gulab jamun नहीं बनाना है, हमें Malai Gulab Jamun बनाना है। तो इसको हमने दे दिया इस तरीके से सिलेंडर का शेप। तो ये चाहे तो आप ऐसे प्लेन gulab jamun भी बना सकते हैं या नहीं तो आप Malai Gulab Jamun भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आज तो बनाने वाली हूँ Malai Gulab Jamun और आपको पूरे ट्रिक्स बताऊंगी कि आपके gulab jamun कैसे परफेक्ट बनेंगे। तो देखिए हमने gulab jamun को बना के रेडी कर लिए हैं। अब ना हमारा यहाँ पे चाशनी भी तैयार हो चुका है, मतलब अच्छे से बॉयल आ चुकी है चाशनी में। अब हम चाशनी को उतार देते हैं और यहाँ चढ़ा देते हैं दूसरी कढ़ाई जिसमें हमने ऑलरेडी पहले से घी डाल रखा है। अब हम इसमें एक एक करके gulab jamun डाल देंगे। बस एक बात का ध्यान रखना है, तेल या घी जो भी आप यूज कर रहे हैं वो एकदम ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। हम gulab jamun डालने के बाद ना करछी को इस तरीके से साइड से चलाना है और धीरे धीरे करके ना तेल या घी जो भी आप इस्तेमाल करें इसके ऊपर डालना है, जब तक कि gulab jamun ऊपर की ओर तैरने ना लगे। तो देखिए gulab jamun अब ऊपर तैरने लगा है। इसका मतलब है कि gulab jamun हमारे परफेक्ट हो रहे हैं और ये अपने आप पलट भी गए हैं। बस अब इस स्टेज पे gulab jamun को ना इस तरीके से चम्मच से हिलाना है ताकि इसके चारों तरफ ना अच्छे से कलर आए। तो देखिए कुछ देर के बाद ना इसका कलर अपने आप ब्राउन हो गया है। तो यहाँ पे आंच को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रखना है, हाई फ्लेम नहीं करना है, क्योंकि मीडियम फ्लेम पे रखेंगे gulab jamun अच्छे से फूलेगा और इसमें अच्छा सा कलर भी आएगा, कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा। नहीं तो हाई फ्लेम पर करेंगे तो ये ब्राउन कलर तो आ जाएगा अच्छे से, पर ये अच्छे से कुक नहीं होगा। इसीलिए मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से कुक कर लेना है। उसके बाद इसको गरम-गरम चाशनी में डाल देना है, यहाँ पे ढक देना है। उसके बाद हम फिर से दूसरा राउंड का जो gulab jamun है बनाएंगे। तो यहाँ पे भी तेल को पहले अच्छे से ठंडा कर ले, उसके बाद उसी प्रोसेस से हम gulab jamun बना लेंगे। तो इस तरीके से बनाएंगे ना तो gulab jamun एकदम परफेक्ट बनेगा और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, एकदम परफेक्ट ही gulab jamun बन के रेडी होगा। अब हम ना क्या करेंगे, तो अब हम चाशनी में डाल देंगे। तो यहाँ पे चाशनी हमारा बहुत ज़्यादा गर्म भी ना हो, बहुत ज़्यादा ठंडा भी ना हो, इस बात का ध्यान रखें। अब हम इसे दो घंटे के लिए ढक के छोड़ देंगे। अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ पे एक लीटर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। तो हम बना रहे हैं Malai Gulab Jamun, तो उसके लिए मलाई तो बनाएंगे ना, इसीलिए हमने इसमें दूध डाला है। दूध को चलाते हुए ना दूध को हमें कर लेना है अच्छे से थिक। तो यहाँ पे दूध को थिक करने में थोड़ा सा टाइम तो जाएगा, आप इतना टाइम नहीं देना चाहते हैं तो आप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं दूध को थिक करने के लिए, बहुत जल्दी हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पे दूध में थोड़ा सा ना दो चम्मच के करीब चीनी ऐड कर दिया है, साथ ही हमने थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर ऐड कर दिया है और बस दूध को अच्छे से थिक कर लिया है और अब इसे ठंडा होने देंगे। तक हम आ जाते हैं gulab jamun पे। तो दो घंटे बाद gulab jamun ने अच्छे से जूस पी लिया है। अब ना आपको ऐसे इस्तेमाल करना है तो आप ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं बना रही हूँ इसकी Malai Gulab Jamun. तो मैंने यहाँ पे पहले छन्नी में gulab jamun को रख लिया है ताकि इसके जो एक्स्ट्रा जूस है ना वो निकल जाए। उसके बाद हमें चाकू से इस तरीके से कट कर लेना है। तो पूरा नहीं कट करेंगे, सिर्फ हाफ कट करेंगे। तो इस तरीके से ना सारे gulab jamun को कट कर लेना है क्योंकि इसमें भरेंगे मलाई।
बहुत ही आसान है, बस तेज़ वो ब्रेड कट करने वाला आता है ना चाकू, उसी से हमें कट करना है। अब हम इसमें मलाई भरेंगे, तो इसके लिए हम इसमें से एक पीस उठाते हैं और हमने जो मलाई बनाया था ना उसको हमने पाइपिंग बैग में डाल दिया है। अब इसको आराम से मलाई फिल कर देते हैं। तो इस तरीके से पाइपिंग बैग में डालने के बाद ना हमें आसानी हो जाता है इसमें फिल करना है। तो देखिए हमने एक तो बना लिया है, कितना परफेक्ट बना है। इसी तरीके से और भी Malai Gulab Jamun बना के रेडी कर लेंगे। बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही टेस्टी लगता है।
और ये खाने में
तो एक बार ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लग रही है। और मैंने थोड़ा सा इसको केसर के टीके और ग्रीन कलर का food कलर से इसकी सजावट कर दी है। देखने में इसका लुक बिल्कुल मार्केट जैसा लगा है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा है।